Hello good morning everyone. Madhya Pradesh के डेली करंट अफेयर्स में बात करेंगे 19 मार्च के सारे महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स के बारे में। क्विक रिकैप करेंगे सबसे पहले। उससे पहले हमारी मध्य प्रदेश का जो करंट अफेयर्स है वो आ चुका है। अगर आप लेना चाहें तो इस नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप ले सकते हैं। दिसंबर का हमारा जस्ट लॉन्च होने वाला है, कल इसको लॉन्च कर दूँगा। इसमें कुछ चीज़ें ऐड होनी है इसलिए अभी लॉन्च नहीं है। दूसरा, मध्य प्रदेश का अभी हम करंट आउटलुक के नाम से निकालते थे, अभी करंट कंपाइलेशन आया क्योंकि इसमें हमने एमसीक्यूज फॉर्मेट में क्वेश्चंस को भी साथ में रखा हुआ है आप लोगों की डिमांड पर। ठीक है, इसमें साथ में आपको क्वेश्चंस भी मिलेंगे, क्वेश्चंस के बाद उसका एक्सप्लेनेशन मिलेगा और एक्सप्लेनेशन के बाद आपको फिर उसके, उससे रिलेटेड जो स्टैटिक जीके है वो भी साथ में मिल जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से इसको पूरा बनाया गया है। इसके अलावा कांस्टेबल की टेस्ट सीरीज पर भी फ्लैट हंड्रेड कूपन चल रहा है, अगर आप ये लेना चाहें तो ये भी ले सकते हैं। कल पहला प्रश्न हमने पूछा था कि राज्य निर्वाचन आयोग ने निर्वाचन के प्रति मतदाताओं में जन जागरूकता लाने के लिए किसे राज्य स्तरीय ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। तो ये सारिका घारू हैं, इनका जो संबंध है वो है आपका मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले से। ठीक है, तो ये भी ध्यान रखिएगा। प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना में मध्य प्रदेश को वर्ष 2020-21 में योजना क्रियान्वयन में राष्ट्रीय स्तर पर कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो मध्य प्रदेश को पहला स्थान इसमें प्राप्त हुआ है। 18 मार्च को मिशन ग्रामोदय का मुख्य कार्यक्रम किस जिले में संपन्न होगा? तो 18 मार्च को यह संपन्न हुआ है मध्य प्रदेश के धार जिले में। इसके साथ साथ मध्य प्रदेश में एक करोड़ पंद्रह लाख हेक्टेयर कृषि भूमि को सिंचित किया जा रहा है। ये अपडेटेड डेटा है, ठीक है, ये ध्यान रखिए, ये मार्च 2021 तक का अपडेटेड डेटा है। साथ ही मध्य प्रदेश में इक्कीस हजार मेगावाट ऊर्जा का उत्पादन किया जा रहा है। ठीक है, नर्मदा घाटी विकास जो मतलब बोर्ड बनाया गया है उसके द्वारा सिंचित रकबे में वृद्धि के लिए परियोजनाएँ भी तैयार की गई हैं। इनका क्रियान्वयन आगामी तीन वर्ष में किया जाएगा। प्रदेश का पहला पेड ओल्ड एज होम कहां बनाया जा रहा है? तो ये मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में प्रदेश का पहला पेड ओल्ड एज होम बनाया जा रहा है। आज का करंट अफेयर स्टार्ट करेंगे। MPPSC की टेस्ट सीरीज कंटिन्यूसली चल रही है। इसमें हमारा चौदह नंबर का जो एफएलटी है वो अपलोड हो गया है। इसको अगर आप अभी ज्वाइन करना चाहें तो अभी ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए, पहला जो प्रश्न है हमारा आज का वो है भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग नागपुर द्वारा खुदाई के दौरान कहां भगवान विष्णु के अवतारों की शिला मिली है? भगवान विष्णु के अवतार उस पर एक्चुअल में डिस्प्ले मतलब बनाए गए हैं। ठीक है, तो ये जो शिला है ये मध्य प्रदेश में जो सागर जिले है, सागर जिले के अंदर एरण करके जो जगह है, ठीक है, ये यहाँ पर आ, मतलब खुदाई के दौरान ये शिला मिली है। इसके अलावा यहाँ पर 500 साल पुरानी मुगल कालीन सभ्यता के भी काफी अवशेष जो हैं वो मिले हैं। ठीक है, एरण में 4000 साल पुरानी ताम्रपाषाण कालीन सभ्यता का राज जानने के लिए भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग नागपुर के द्वारा खुदाई का काम अभी किया जा रहा है, ठीक है। तो वहां पर ये भगवान विष्णु के अवतारों की एक शिला मिली है। ये करीब तीन फीट लंबी, दो फीट चौड़ी है। इसमें मत्स्य अवतार, कच्छप अवतार, नरसिंह अवतार और वामन अवतार दिखाई दे रहे हैं। देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें एरंड के बारे में तो मध्य प्रदेश के सागर जिले में है, ठीक है। तो ये अपने को मैं जितने फैक्ट्स आपको बता रहा हूँ ये ध्यान रखिएगा। एरंड से ही 510 ईस्वी का सती प्रथा का पहला साक्ष्य जो है वो मिला है, ठीक है। सती प्रथा का प्रथम साक्ष्य कहाँ से मिला है, ये अक्सर एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है। और यहाँ पर एक और चीज आपको याद रखनी है, ये ताम्र पाषाणकालीन स्थल है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, ताम्र पाषाणकालीन स्थल ये आपका है। तो इतनी चीजें जो है आपको याद रखनी है। यहाँ पर अगर हम बात करें कायथा की, तो कायथा जो है ये आपका जो काली सिंध नदी है उसके तट पर स्थित है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, काली सिंध नदी के तट पर है। कहां पर? उज्जैन जिले के अंतर्गत आपका कायथा आता है, ठीक है। और ये भी आपका ताम्रपाषाणकालीन सभ्यता के जो साक्ष्य हैं वो यहाँ पर मिले हैं, जो आपका एक सिंधु सभ्यता का ही एक भाग है। इसका जो उत्खनन है, कायथा का जो उत्खनन है, ये भी ध्यान रख ली रख लीजिए, जो वाकणकर थे उनके द्वारा इसका उत्खनन करवाया गया था, ठीक है। यहाँ पे अगर हम बात करें नागदा की, तो नागदा जो है आपका एक चंबल नदी के किनारे स्थित है, ठीक है, चंबल नदी के किनारे स्थित है। और ये भी कहां पर है आपका? ये भी आपका उज्जैन में ही है और ये भी आपका ताम्रपाषाणकालीन स्थल ही है। और इसका जो उत्खनन है वो एस आर बनर्जी के द्वारा करवाया गया था, ठीक है, एस आर बनर्जी के द्वारा इसका उत्खनन करवाया गया था करीब उन्नीस सौ पचपन छप्पन के आसपास, ठीक है। तो ये भी चीज आप याद रखिएगा, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें मध्य प्रदेश में और जो पुरातत्वकालीन स्थल हैं उनके बारे में, तो जैसे आपका एक डांग वाला है, ये स्थल है आपका डांग वाला, आपका मध्य प्रदेश के उज्जैन जिले में ही आता है, ठीक है। इसके साथ साथ आपका नागदा और कायथा तो आपके उज्जैन में हो ही जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा रीवा में एक त्योंथर करके, ये प्राचीन जो स्थल है उनकी बात कर रहा हूं मैं, रीवा में त्योंथर करके स्थल है। खरगोन जिले में जो कसरावद है, ठीक है, जहां पर मिर्च महोत्सव का आयोजन किया गया था, ठीक है। तो कसरावद जो है ये 2020 में मिर्च महोत्सव का आयोजन किया गया था यहाँ पर। और ये आपका किस जिले में आता है? मध्य प्रदेश के खरगोन जिले में आता है। यहाँ पर भी बहुत सारे प्राचीन जो स्थल हैं वो मिले हैं। आदमगढ़ है जो मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले में आता है। इसके अलावा भीमबेटका आपका है ही। ऐसे होशंगाबाद में एक खेड़ीनामा करके एक जगह है, खेड़ीनामा, ठीक है, यहाँ पर भी बहुत सारे जो प्राचीन स्थल हैं वो यहाँ पर मिले हैं, ठीक है। तो ये आपको मतलब इतनी चीजें याद रखनी है। इसके अलावा विदिशा में आपका ग्यारसपुर है, आपका नौदा टोली खरगोन में है, भीमबेटका आपका रायसेन जिले में आता है, महेश्वर है, महेश्वर से भी बहुत सारे ऐसे प्राचीन स्थल मिले हैं जो आपका मध्य प्रदेश के खरगोन जिले में ही आता है, ठीक है। इंद्रगढ़ है, इंद्रगढ़ आपका इंदौर जिले में आता है, इंद्रगढ़ से भी काफी ऐसे स्थल जो हैं वो मिले हैं। भोपाल में जैसे आपका इस्लाम नगर है, इस्लाम नगर से आपके जैसे जो दोस्त मोहम्मद खां थे उनसे संबंधित बहुत सारे ऐसे साक्ष्य वहां पर पाए गए हैं। अगला जो प्रश्न है, मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान ने किस जिले में तीन करोड़ सैंतालीस लाख रुपए की लागत से निर्मित महाराजा भोज उद्यान का लोकार्पण किया है? तो देखिए, महाराजा भोज जो उद्यान है इसका जो लोकार्पण है मध्य प्रदेश के धार जिले में किया गया है। और राजा भोज ही थे जिन्होंने अपनी राजधानी जो है वो उज्जैन से धार स्थानांतरित की थी। ठीक है, ध्यान रखिएगा, राजा भोज ने अपनी राजधानी उज्जैन से धार स्थानांतरित करी थी, तब धार को धारा नगरी के नाम से जाना जाता था। ठीक है, और धार जिला मुख्यालय पर स्थित इंदौर नाका पर तीन करोड़ सैंतालीस लाख रुपए की लागत से महाराजा भोज उद्यान का लोकार्पण करने के साथ साथ वहां स्थापित की गई राजा भोज की प्रतिमा का भी अनावरण उन्होंने किया है। इसके अलावा शिल्प कला दीर्घा यानी कि हाट बाजार का लोकार्पण भी इन्होंने किया है। साथ ही पंचवर्षीय रोड मैप का विमोचन भी धार जिले में 18 मार्च को किया है। ठीक है, ध्यान डेट ध्यान रखिएगा, 18 मार्च को ये लोकार्पण किया गया है। इसके अलावा मुख्यमंत्री अधोसंरचना मद के द्वितीय चरण में 9500 वर्ग मीटर में भोज उद्यान बनाया गया है। इस उद्यान में राजा भोज की विशेष कांस्य की 15 फीट ऊंची तथा करीब 2300 किलो वजनी प्रतिमा स्थापित की गई। ये पूरे प्रदेश की दूसरी भोज प्रतिमा है। पहली जो भोज प्रतिमा है वो कहाँ पर स्थापित है? वो भोपाल में स्थापित है, वीआईपी रोड स्थित जो लेक है। ठीक है, भोपाल को सिटी ऑफ लेक्स कहा जाता है। ठीक है, सिटी ऑफ लेक्स कहा जाता है आपका भोपाल को। ठीक है, तो यहाँ पर ये भोज की पहली प्रतिमा है। दूसरी प्रतिमा कहाँ स्थापित करी गई है? दूसरी प्रतिमा आपकी मध्य प्रदेश की धार में स्थापित की गई है। यहाँ पे अगर हम बात करें कुछ राजा भोज के बारे में, तो राजा भोज परमार या पमार वंश के नौवें राजा थे। ठीक है, ध्यान रखिएगा, नौवें राजा थे। और परमार वंशीय राजाओं ने मालवा की राजधानी धारा नगरी से आठवीं शताब्दी से लेकर चौदहवीं शताब्दी के पूर्वार्ध तक, पूर्वार्ध तक यानी कि पहले तक, ठीक है, कुछ मतलब पहले तक। कहा जाता है कि वर्तमान मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल को राजा भोज ने ही बसाया था। तब उसका नाम भोजपाल नगर था, जो कालांतर में भोपाल और फिर भोपाल हो गया। राजा भोज ने सन 1000 ईस्वी से 1055 ईस्वी तक राज्य किया था। धार में भो, भोज शोध संस्थान में भोज के ग्रंथों का संकलन है। भोज के ग्रंथों की बात करें तो या यहाँ पर ध्यान रखिएगा, भोज को कविराज की उपाधि प्रदान की गई है इतिहासकारों के द्वारा। इनको कविराज कहा जाता है क्योंकि इन्होंने बहुत सारे ऐसे मतलब ये संस्कृत के प्रकांड विद्वान थे। ठीक है, और संस्कृत के कई ग्रंथों की इन्होंने रचना की है, जिनमें से आपका सरस्वती कंठ भंडारण, समरांग सूत्रधार, चारु चर्चा, उदंत मार्तंड, विद्या विनोद, सिद्धांत विग्रह, युक्ति कल्पतरु, ऐसे बहुत सारे जो हैं, जो इन्होंने संस्कृत के ग्रंथों की रचना की हुई है, ठीक है। तो भोज संस्थान में इनके जो ग्रंथ हैं उनका संकलन किया गया है। भोज रचित चौरासी ग्रंथों में दुनिया में केवल 21 ग्रंथ ही शेष हैं। भोज धारा नगरी के राजा सिंधुल के पुत्र थे, ठीक है। धारा नगरी के राजा सिंधुल के पुत्र थे। उनकी माता का नाम सावित्री था। जब भोज पांच वर्ष के थे तभी इनके पिता अपना राज्य और इनके पालन पोषण का भार अपने भाई मुंज पर छोड़कर स्वर्गवासी हो गए थे, ठीक है। तो ये जानकारी आपको होना चाहिए। एक और चीज, राजा भोज ने अपने दरबार में करीब 500 से अधिक संस्कृत के विद्वानों को संरक्षण दिया हुआ था, ठीक है, ये ध्यान रखिए। और आ, ये आ, जो इनके पिता हैं राजा सिंथुल, इनको सिंधु राज के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, इनको सिंधु राज के नाम से भी जाना जाता है। दूसरी चीज, परमार वंश का संस्थापक कौन था? तो राजा उपेंद्र परमार वंश का संस्थापक था, तो ये भी आपको याद रखनी है। इसके अलावा धार में एक कालिका मंदिर है, ठीक है, इस मंदिर का निर्माण भी राजा भोज ने ही करवाया था। बहुत सारे मंदिर जो हैं मध्य प्रदेश में वो राजा भोज के द्वारा निर्मित करवाए गए थे। इसके अलावा वहां पर एक भोजशाला भी है, सरस्वती सदन जिसको कहा जाता है, सरस्वती सदन भोजशाला, इसका निर्माण भी किसने करवाया था? इसका निर्माण भी राजा भोज ने ही करवाया था। इसके अलावा भोजपुर, ठीक है, जहां पर सबसे बड़ा जो शिवलिंग है वो मतलब आर्किटेक्चर की दृष्टि से अगर देखा जाए तो ये मंदिर अधूरा है, लेकिन इसका जो निर्माण है राजा भोज ने ही करवाया था और ये पूरा मतलब देश का सबसे बड़ा जो शिवलिंग है वो यहीं पर है, ठीक है। इसको मध्य प्रदेश का सोमनाथ कहा जाता है। इसके साथ साथ चित्रगढ़ चित्तौड़गढ़ में त्रिभुवन नारायण मंदिर का निर्माण भी राजा भोज के द्वारा करवाया गया था, ठीक है। तो ये चीज अपने को याद रखनी है। 1055 में इनकी मृत्यु हो गई थी, तब तक इन्होंने शासन जो है वो किया था, ठीक है। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के क्रियान्वयन में मध्य प्रदेश देश में किस स्थान पर है? तो देखिए, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के क्रियान्वयन में मध्य प्रदेश पहले स्थान पर है और अभी हाल ही में मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश में जो भोज में ये मिशन ग्रामोदय का शुभारंभ करा गया है, उसमें नरेंद्र सिंह तोमर जो केंद्रीय मंत्री हैं, इन्होंने ये जानकारी दी है कि मध्य प्रदेश जो है वो ग्रामीण विकास योजनाओं, विशेषकर प्रधानमंत्री आवास योजना तथा प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना का प्रभावी क्रियान्वयन कर रहा है। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के क्रियान्वयन में मध्य प्रदेश देश में पहले स्थान पर है, ठीक है। आवास योजना के अंतर्गत तीन लाख से अधिक आवास बन चुके हैं। योजना के क्रियान्वयन में मध्य प्रदेश देश में दूसरे नंबर पर है। ध्यान रखिएगा, प्रधानमंत्री आवास योजना में देश में दूसरे नंबर पर है और प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना में मध्य प्रदेश देश में पहले नंबर पर है। बात करें तो प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना की शुरुआत जो है भारत सरकार के द्वारा 25 दिसंबर 2000 को की गई थी। इस योजना का प्रमुख उद्देश्य था ग्रामीण इलाकों में 500 या इससे अधिक आबादी वाले, यानी पहाड़ी और रेगिस्तानी क्षेत्र अगर देखें तो 250 लोगों की आबादी वाले सड़क संपर्क से वंचित गांवों को बारह मासी सड़कों से जोड़ना। ध्यान रखिए 500 और 250, 500 किसके लिए है? ग्रामीण इलाकों के लिए, ठीक है, और ढाई सौ किसके लिए है? ढाई सौ है जो पहाड़ी और रेगिस्तानी क्षेत्र हैं उनके लिए। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना का तीसरा जो चरण है वो दिसंबर 2019 में शुरू किया गया था। तो मैंने आपको इसकी जानकारी हमारी जो पीडीएफ है उसमें हमने दी थी, इसके बारे में पूरा डिटेल जो है हम योजना से संबंधित पूरा डिटेल उसमें रखते हैं, तो इसमें आपको पूरी जानकारी मिल जाती है। प्रधानमंत्री आवास योजना की बात करें तो भारत सरकार द्वारा शुरू करी गई स्कीम है जिसका उद्देश्य है कमजोर वर्गों को सस्ते घर प्रदान करना। 25 जून 2015 को इस योजना की शुरुआत करी गई थी। प्रधानमंत्री आवास योजना ने 75वें स्वतंत्रता दिवस का जश्न मनाने से पहले 31 मार्च 2022 तक शहर के निम्न वर्ग के 2 करोड़ घर बनाने का लक्ष्य रखा गया है इस योजना के अंतर्गत, ठीक है। यानी कि जब 75वां स्वतंत्रता दिवस सेलिब्रेट करेंगे तब तक कम से कम 2 करोड़ घर बनाने का जो लक्ष्य है वो रखा गया है। अगला प्रश्न है, टीटी नगर स्टेडियम स्थित मार्शल आर्ट हॉल में संपन्न 3 दिवसीय राज्य स्तरीय मलखंभ प्रतियोगिता में किस जिले के प्रणीत यादव को चैंपियन ऑफ चैंपियन अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो प्रणीत यादव भोपाल से है और इसमें 3 दिवसीय ये राज्य स्तरीय मलखंभ प्रतियोगिता का आयोजन किया गया था, जिसमें जूनियर और सीनियर बालक और बालिका वर्ग में ओवरऑल चैंपियन बनने का गौरव जो है वो उज्जैन ने प्राप्त किया है। जूनियर, सीनियर, बालिका वर्ग, ठीक है, और बालक वर्ग सभी में कौन है प्रथम? उज्जैन। उपविजेता कौन है? शाजापुर है। बालिका सीनियर वर्ग में पन्ना और जूनियर बालिका वर्ग में छतरपुर के खिलाड़ी तृतीय स्थान पर रहे हैं। संपूर्ण प्रतियोगिता में अगर बात करी जाए तो बालक वर्ग में भोपाल के प्रणीत यादव, बालिका वर्ग में उज्जैन की शिवानी कलोरिया। ये देखिए नाम याद रखने जरूरी है, यही नाम आपसे आगे चल के पूछे जाएंगे कि इनमें से किसका संबंध मलखंभ से है, मलखंभ का कौन खिलाड़ी जो है वो मलखंभ से संबंधित है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। तो इन दोनों को चैंपियन ऑफ चैंपियन अवार्ड से सम्मानित किया गया, भोपाल के प्रणीत यादव को और बालिका वर्ग में शिवानी कलोरिया उज्जैन, ठीक है। खेल मंत्री ने विजेता उपविजेता टीमों को ट्रॉफी और खिलाड़ियों को मेडल प्रदान करके सम्मानित किया है। यहां पे अगर हम बात करें तो ये थोड़ा सा और इसके बारे में हम जानकारी लेंगे कि व्यक्तिगत स्पर्धाओं में अगर बात करें तो ओवरऑल प्रथम, द्वितीय और तृतीय स्थान पर रहे खिलाड़ियों को सम्मानित किया गया। इनमें जूनियर बालक वर्ग में प्रणव कोरी उज्जैन प्रथम, प्रणीत यादव भोपाल द्वितीय और इंद्रजीत नागर उज्जैन तृतीय स्थान पर रहे। सीनियर वर्ग में बात करें तो उज्जैन के चंद्रशेखर चौहान पहले स्थान पर रहे हैं, विनशेष सुगंधी ये द्वितीय स्थान पर और शाजापुर के सचिन गवले ये तृतीय स्थान पर इसमें रहे हैं। इसी तरह बालिका जूनियर वर्ग में उज्जैन की जेसिका प्रजापति प्रथम, रिद्धिमा शर्मा द्वितीय और शाजापुर की चंद्रश मित्तोला तृतीय स्थान पर रही हैं। सीनियर बालिका वर्ग में उज्जैन की शिवानी करोलिया प्रथम, सोनू मंडा मंडावलिया द्वितीय और शाजापुर की रितिका गवली तृतीय स्थान पर इस प्रतियोगिता में रही हैं। तो ये प्रतियोगिता से संबंधित पूरी इंफॉर्मेशन आपके लिए हो जाएगी। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस ज़िले की नगर परिषद अकोड़ा को ओडीएफ डबल प्लस का दर्जा मिला है? तो ओडीएफ डबल प्लस का जो दर्जा मिला है, ये भिंड ज़िले की अकोड़ा नगर परिषद को मिला है, ठीक है? और स्वच्छता सर्वेक्षण के ताज़ा नतीजों में भिंड ज़िले की नगर परिषद को ओडीएफ डबल प्लस का दर्जा दिया गया है। इससे इसका फ़ायदा क्या होगा? आगामी दिनों में होने वाले मुख्य सर्वेक्षण में 600 नंबर जो हैं इस नगर परिषद को बोनस के रूप में मिल जाएँगे, ठीक है? अगला प्रश्न है, चार दिवसीय युवा वैज्ञानिक कांग्रेस 2021 का आयोजन किसके सहयोग से किया जाएगा? देखिए तो चार दिवसीय युवा वैज्ञानिक कांग्रेस का जो आयोजन है, ये विक्रम विश्वविद्यालय के सहयोग से मैपकास्ट के द्वारा, ठीक है, मध्य प्रदेश विज्ञान और प्रौद्योगिकी परिषद मैपकास्ट भोपाल के सहयोग से विक्रम विश्वविद्यालय की अगुवाई में। प्लेटफॉर्म पर, कौन से प्लेटफॉर्म पर? वर्चुअली, ठीक है, तेईस से छब्बीस मार्च तक इसका आयोजन किया जाएगा। यहाँ पे अगर हम बात करें तो विक्रम विश्वविद्यालय जो है ये उज्जैन में स्थित है। उन्नीस सौ सत्तावन में इसकी स्थापना की गई थी। हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय मध्य प्रदेश का पहला विश्वविद्यालय है, पहला केंद्रीय विश्वविद्यालय है, ठीक है, जिसकी स्थापना सागर में की गई है। राजीव गांधी विश्वविद्यालय की अगर हम बात करें तो ये भोपाल में स्थित है। 1998 में ये विश्वविद्यालय बना था, ठीक है। तो इतनी जानकारी भी आपको होना ज़रूरी है। मध्य प्रदेश का पहला जो विश्वविद्यालय है वो कौन है? हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय है। साथ ही मध्य प्रदेश के पहले मेडिकल कॉलेज की अगर हम बात करें तो 1946 में ही गजरा राजा मेडिकल कॉलेज या गजरा राजा चिकित्सा महाविद्यालय की स्थापना ग्वालियर में करी गई थी। कब? 1946 में ही। ये ध्यान रखिए, 1946 में ही पहला मेडिकल कॉलेज बना था, 1946 में ही पहली यूनिवर्सिटी आपकी बनी, ठीक है, सागर यूनिवर्सिटी का नाम से बनी थी। हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय फिर मतलब नाम दिया गया था इसको। मध्य प्रदेश में दो ही केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं, एक सागर का है, एक अमरकंटक में है, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय आदिवासी विश्वविद्यालय, ट्राइबल यूनिवर्सिटी के नाम से जिसको जाना जाता है, ठीक है। तो ये इतनी चीज आप यहाँ पर याद रखिएगा। दो प्रश्नों पे आते हैं हम। कल दो प्रश्न हमने पूछे थे कि निम्न में से कौन पिथौरा भित्ति चित्रकला से संबंधित है। तो पिथौरा भित्ति चित्रकला से जो संबंधित हैं वो है आपके पेमा फाल्या, ठीक है। पेमा फाल्या का संबंध झाबुआ ज़िले से था, ठीक है। और मैंने पीडीएफ में ये कवर किया था, इनके भी हाल ही में मार्च 2020 में इनकी डेथ हो गई थी। ये प्रश्न 100 परसेंट आपसे एग्ज़ाम में पूछा जाने वाला है, ठीक है? इसको रट लीजिए, इनके भी हाल ही में क्योंकि डेथ हुई है, चर्चा में रहे थे, ठीक है? झाबुआ से इनका संबंध है और पिथौरा भित्ति चित्रकला से इनका संबंध है, ठीक है? इनका संबंध पिथौरा भित्ति चित्रकला से है, ठीक है? बावन गजा जैन तीर्थ स्थल कहाँ है? तो ये बड़वानी में है। बावन गजा इसको इस, इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ पे भगवान आदिनाथ जो है उनकी बावन गज की जो प्रतिमा है वो स्थापित करी गई है, इसलिए इसको बावन गजा जैन तीर्थ स्थल के नाम से जानते हैं। आज के लिए आपका पहला प्रश्न है, वर्ष 2020 में आईसीसी द्वारा जारी टी ट्वेंटी टीम की रैंकिंग में भारत का स्थान क्या रहा? ठीक है, एक प्रश्न। दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे ज़्यादा छक्के लगाने वाले कप्तान बन गए? ठीक है, तो ये दो प्रश्न आपको आ, कमेंट करके बताना है और इसमें साथ में ये भी बताना है कि किस देश के खिलाड़ी हैं। ठीक है, और आ, ये दो प्रश्नों के कमेंट आपको करके बताने हैं। वीडियो अगर अच्छा लगा है लाइक करिएगा वीडियो को, शेयर करिएगा वीडियो को। Thank you very much.